दूर्वा का एक पाठ पाठ का शीर्शक है बुढ़ी अम्मा की बात एक था किसान गोमा मूरी नाम था उसका गुजर बसर लाइक खेती थी एक गाए एक जोड़ी बैल बीस बकरियां थी छोटा सा घर घर के सामने पशु बांधने का बाड़ा तीन साल से वर्षा बहुत कम हुई थी ना फसले हुई थी न चारा इस वर्ष भी आशार सूखा ही रह गया वर्षा की कोई आशा नहीं बंधी थी अब मैं खेत जोट कर क्या करूँगा गोमा ने एक लंबी सास छोड़ी वो बैलों को हांकते हुए वापिस घर की ओर चल पड़ा अगले दिन गोमा बड़े सवेरे सोकर उठा उसकी पतनी बकरियों को घेर कर उन्हें चराने चली गई गोमा ने फिर हिम्मत पचूरी और हल को बैलों के कंधे पर रखकर चल पड़ा खेतों की ओर रास्ते में उसे कई किसानों ने टोक कर कहा गोमा खेत जोतने से क्या होगा अरे वर्षा के तब कुछ भी असार नहीं दिख रहे ठीक है कोई बात नहीं कि गोमा को क्या हो गया रहा है और ये खेत जोतने जा रहा रहा है पता नहीं कि क्या हो गोमा ने सबकी बात सुनी और कुछ सोच कर खेत पर पहुँच गया सुरज आग के गोले की तरहा जल रहा था खेतों में गहरी और चोड़ी दरारें पड़ गई थी वो बैलों को देखकर उनकी दशा से भी चंतित था उसने फेर एक लंबी सास छोड़ी और खेत की मिल पर एक व्रिक्ष के नीचे बैठकर सोचने लगा क्या करूं खेत जो तूं यह ना जो तूं कुछ समझ नहीं आ रहा उसोचता रहा उसोचता रहा तभी वहां पर एक बुड़ी अम्मा गई अर्यों बुड़ी अम्मा कहां से आ रही हो इतनी तेज धूप में तुम्हें किधर जाना है पेटा मैं तो अपनी नातिन से विनले पास के गाउं जा रही हूं लेकिन तुम इस समय यहां क्या कर रहे हो यह समय तो खेत में हाल जोतने का है लेकिन तुम यहां आराम कर रहे हो अम्मा तुम तो जानती हो तीन साल से वर्षा ठीक से नहीं हुई है हाँ बेटा इस वर्ष में यही हाल है खेत जोत कर क्या करो देखो बेटा वर्षा तुम्हारे हाथ में नहीं है यह तो प्रक्रति पर निर्भर है जब बादल बनेंगे तो वर्षा अवश्य होगे अम्मा खेत बहुत कठोर हो गए है मेरे बेल दुबले है इन्हें पेट भर चारा तक नहीं मिल रहा है चारा पानी ही क्या यह तो पेड़ों की पत्या तक खत्म हो गई है पेड़ तो यहां सब लोग काट रहे हैं देखो अब पेड़ भी कहां बची हैं अम्मा जब पेड़ ही नहीं होंगे तो पत्यां कहां से आएंगी अगर पेड़ अधिक होते तो वर्षा भी अवश्य हो जाती लेकिन जो हुआ सो हुआ अब तो तुम लोग पेड़ों पर ध्यान दो तुम बेटा निराश मत हो खेतों में हल चलाओ उन्हें हांक जोत कर बोने के लिए तैयार करो ठीक है मा बेटा इस मौसम ले कभी ना कभी तो वर्षा अवश्य होगी अवश्य होगी बेटा वर्षा अवश्य होगी वैसे तो गोमा मन से निराश था मगर बूढ ही अम्मा की बातों से उसकी आशा थोड़ी बढ़ी अगले दिन उसने पूरे उत्सा से अपना खेत जोतना शुरू कर दिया चल बचे चल चल अरे खेत जोतेंगे वर्षा भी तो होगी ही होगी अरे खेत जोतेंगे चल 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 बचे उसने लगा तार चार दिन तक हल चलाया खेत खूब अच्छी तरह तयार हो गए गोमा अपना काम पूरा करके बहुत प्रसंद था अब वो बैलों को हांकते हुए घर की ओर चल पड़ा पूरी रहा वो गुन-गुनाता रहा चल चल बचे चल चल अरे खेत जोतेंगे हम वर्षा भी कभी तो होगी चार दिन की कड़ी मेहनत के कारण वो निधाल होकर सोया सवेरे जब वो सोकर उठा तो गाय रंभा रही थी बक्रियां मिम्या रही थी वो पुलक कर उठा उसकी पत्नी ने आंगन से आवाज लगाई अरे अजी सुनते हाओ क्या है अजी बाहर तो आओ अरे देखो तो पर्षा होने वाली है अजी बादलों को जी भर कर नहारा उसे लगा मानू बादलों से बुढ़ी अम्मा की मस्कुराते अजी होई आकरती उभर आई हो उसे बुढ़ी अम्मा की बाद रह रह कर यादा रही थी कि तुम अपना काम समय पर करो बादल बरसने लगे बारिश और तेज हो गए बुढ़ी अम्मा की बाद अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम कलाकार सुचित्रा गुप्ता शार्दा गुप्ता हर्ष बाला और सुनील लोहिया ध्वन्यंकन अमिता भट्टी ध्वनी संपादन निर्मान एवं निर्देशन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C-I-E-T-N-C-E-R-T